अध्याय अठारह। कनान देश का सात भागों में विभाजन। इज़राइलियों का समस्त समुदाय शिलो में एकत्रित हुआ और उसने वहाँ दर्शन कक्ष की स्थापना की। उस समय सारा देश उनके अधीन था। अब इज़राइलियों के सात वंश ऐसे रह गए जिन्हें दाय भाग नहीं मिला था। योशुआ ने इज़राइलियों से कहा, तुम कब तक उस देश पर अधिकार करने में विलंब करोगे जिसे प्रभु तुम्हारे पूर्वजों के ईश्वर ने तुम्हें दिया है? तुम प्रत्येक वंश से तीन तीन व्यक्ति चुनो, मैं उन्हें भेजूँगा। वे देश का भ्रमण करेंगे और उसका सर्वेक्षण करने के बाद निर्णय करेंगे कि किस किस को कौन कौन सा भाग मिलेगा। तब वे मेरे पास लौटेंगे। तुम देश को सात भागों में विभाजित करोगे। दक्षिण में यूदा वंश अपने क्षेत्र में बना रहेगा और उत्तर में यूसुफ के वंशज अपने क्षेत्र में। देश के सात भागों का वर्णन लिखने के बाद उन्हें मेरे पास ले आओगे और तब मैं यहाँ प्रभु तुम्हारे ईश्वर के सामने तुम्हारे लिए चिट्ठियाँ डालूँगा। लेवियों को तुम्हारे साथ कोई भाग नहीं मिलेगा, क्योंकि प्रभु का याजकीय पद ही उनका दाय भाग है। गाद, रुबेन तथा मनस्से के आधे कुल को यर्दन के उस पार पूर्व में दाय भाग मिल चुका है, जिसे प्रभु के सेवक मूसा ने उन्हें दिया था। जब वे देश का सर्वेक्षण करने निकले तो योशुआ ने उनसे कहा, तुम देश का सर्वेक्षण करने जाओ, उसका वर्णन लिखो और मेरे पास लौटो। मैं यहाँ शिलो में प्रभु के सामने तुम्हारे लिए चिट्ठियाँ डालूँगा। वे लोग चले गए और उन्होंने देश का भ्रमण कर उसका वर्णन लिखा और उसके नगरों को सात भागों में बांटा। जब वे शिलो के शिविर में योशुआ के पास लौट आए तो योशुआ ने शिलो में प्रभु के सामने उनके लिए चिट्ठियाँ डाली। इस प्रकार योशुआ ने इज़राइलियों के लिए वहाँ के देश को विभाजित कर प्रत्येक के लिए उसका भाग निश्चित कर दिया।
बेन्यामीन वंश का दाय भाग। बेन्यामीन वंश के विभिन्न कुलों के लिए इस प्रकार चिट्ठी निकली। उनका भाग यूदा और यूसुफ वंशियों के बीच में पड़ा। उत्तर में उनकी सीमा यर्दन से प्रारंभ होती थी। वहाँ से वो येरिखो की उत्तरी ढलान होकर पश्चिम की ओर मुड़ती थी और पहाड़ी प्रदेश पार कर बेतावेन के उजाड़ खंड में समाप्त होती थी। वहाँ से वो सीमा लूज की, जो बेतेल भी कहलाता है, दक्षिणी ढलान पार कर अटारोत अद्दार तक उस पर्वत पर पहुँचती थी जो निचले बेत होरोन के दक्षिण में है। फिर वो सीमा बेत होरोन के सामने के दक्षिणी पर्वत से प्रारंभ होकर दक्षिण की ओर जाती थी और किर्यत बाल अर्थात किर्यत यारीम पर समाप्त होती थी। ये नगर यूदा वंशियों का था। यही उसकी पश्चिमी सीमा थी। दक्षिणी सीमा किर्यत यारीम के पास से प्रारंभ होती थी। यहाँ से वो पश्चिम की ओर मुड़कर नेफ्तोआ के जलस्रोत तक जाती थी। फिर वो सीमा उस पर्वत के किनारे तक जाती थी जो बेन हिन्नोम की घाटी के सामने है और जो रफाईम की घाटी के उत्तरी सिरे पर स्थित है। फिर वो यबूसी पर्वत की ढाल के दक्षिण हिन्नोम घाटी में उतरकर एन रोगेल तक जाती थी। वो वहाँ से उत्तर की ओर मुड़कर और एन शेमेश के पास से होकर अदुम्मीम की घाटी के सामने गलीलोत तक जाती थी और रुबेन के पुत्र बोहन की शिला तक पहुँचती थी। वो उत्तर दिशा में बेत अराबा के पर्वत की ढाल से उतरकर नीचे की ओर अराबा तक जाती थी। वहाँ से वो सीमा बेत होगला के उत्तर के पर्वत की ढाल से निकलकर लवण सागर की उत्तरी खाड़ी में यर्दन के दक्षिणी सिरे पर समाप्त होती थी। ये दक्षिणी सीमा थी। यर्दन पूर्व की ओर सीमा का निर्धारण करती थी। यही बेन्यामीन वंश के विभिन्न कुलों के दाय भाग थे तथा यही उनके चारों ओर की सीमाएँ थीं। बेन्यामीन कुल के नगरों की नामावली। बेन्यामीन वंश के विभिन्न कुलों के नगर ये हैं: येरिखो, बेत-होगला, एमेक कसीस, बेत-अराबा, समारीम, बेतेल, अव्वीम, पारा, ओफ्रा, कफर अम्मोनी, ओफनी और गेबा। ये बारह नगर और इनके साथ के गाँव। Gibeon, Ramah, Beeroth, Mizpeh, Chephirah, Mozah, Rekem, यिरपेल, तराला, सेला, एलेफ, यबूसियों का नगर अर्थात यरूशलेम, गिबत और किर्यत यारीम, ये चौदह नगर और इनके आसपास के गाँव। यही बेनयामीन वंश के विभिन्न कुलों के दाय भाग थे। अध्याय उन्नीस। सिमोन वंश का दाय भाग। सिमोन अर्थात सिमोन वंश के विभिन्न कुलों के लिए दूसरी चिट्ठी निकली। उनका दाय भाग यूदा वंश के दाय भाग में ही था। उनको दाय भाग में ये मिला, बेर शेबा या शेबा, मोलादा, हसरशुआल, बाला, एसेम, एलतोलद, बतूल, होरमा, सिकलग, बेत मरकाबोत, हसर सूसा, बेत लबाओत और शारूहेन, ये तेरह नगर और इनके आसपास के गाँव। फिर अयीन, रिम्मोन, एतेर और आशान, ये चार नगर और इनके आसपास के गाँव। बालात बेयर अर्थात दक्षिणी रामा तक के सब गाँव। यही सिमोन वंश के विभिन्न कुलों का दाय भाग था। सिमोन वंश का दाय भाग यूदा वंश के दाय भाग से लिया गया। क्योंकि यूदा वंश का भाग उनके लिए अधिक बड़ा था, इसलिए सिमोन वंश को उनके दाय भाग का एक हिस्सा मिला। जबुलोन वंश का दाय भाग। जबुलोन वंश के विभिन्न कुलों के लिए तीसरी चिट्ठी निकली। उनके दाय भाग की सीमा सारीद तक थी। वो सीमा पश्चिम की ओर मरला तक और दब्बाशेत को छूती हुई योकनाम के पूर्व के नाले तक जाती थी। वो सारीद से विपरीत दिशा में पूर्व की ओर, अर्थात सूर्योदय की ओर, किसलोत ताबोर की सीमा तक जाती। फिर दाबरत की तरफ़ जाकर याफिया पहुँचती थी। वो वहाँ के पूर्व की ओर गात हेफेर और एत कासीन तक और फिर रिम्मोन तक पहुँचती थी। तब वो नेया की ओर मुड़ जाती थी। फिर वो उत्तर की ओर मुड़कर हन्नातोन तक जाती और यिफ्तह एल की घाटी में समाप्त होती थी। फिर कट्टात, नहलाल, शिमरोन, यिदला और बेथलेहेम, कुल मिलाकर ये बारह नगर और इनके आसपास के गाँव। यही जबुलोन वंश के विभिन्न कुलों का दाय भाग था, अर्थात ये नगर और इनके आसपास के गाँव।
इस्साकार वंश का दाय भाग। इस्साकार अर्थात इस्साकार वंश के विभिन्न कुलों के लिए चौथी चिट्ठी निकली। उनके दाय भाग में ये सम्मिलित थे: यिज्रेल, कसुल्लोत, शुनेम, हफारईम, शियोन, अनाहरात, रब्बीत, किशियोन, एबेस, रेमेत, एनगन्नीम, एनहद्दा और बेन पस्सेस। उसकी सीमा ताबोर, शह सीमा और बेत शेमेश को स्पर्श करती हुई यर्दन तट पर समाप्त हो जाती थी। ये सोलह नगर थे और इनके आसपास के गांव। यही इस्साकार वंश के विभिन्न कुलों का दाय भाग था, अर्थात ये नगर और इनके आसपास के गांव। आशेर वंश का दाय भाग। आशेर वंश के विभिन्न कुलों के लिए पांचवी चिट्ठी निकली। इनके भाग में हेलकत, हली, बेटेन, अक्षाफ, अल्लम्मेलेक, अमात और मिशाल सम्मिलित थे। पश्चिम में इसकी सीमा करमेल पर्वत और लिबनात नदी तक जाती थी। फिर ये पूर्व की ओर मुड़कर बेत दागोन तक जाकर तथा उत्तर में जबूलोन और यिफ्तहएल की घाटी को स्पर्श करती हुई बेत एमेक और नईएल की ओर जाकर उत्तर दिशा की ओर बढ़ती हुई उत्तर में काबुल तक पहुंचती थी। इसमें एब्रोन, रहोब, हम्मोन, काना और महासीदोन सम्मिलित थे। फिर ये सीमा रामा की ओर मुड़कर किलाबंद तीरूस नगर तक जाती थी और होसा की ओर मुड़कर अकजीब के क्षेत्र में समुद्र तट पर समाप्त हो जाती थी। इसमें उमा, अफेक और रहोब सम्मिलित थे। कुल मिलाकर ये बाईस नगर थे और इनके आसपास के गांव। यही आशेर वंश के विभिन्न कुलों का दाय भाग था, अर्थात ये नगर और इनके आसपास के गांव। नफ्ताली वंश का दाय भाग। नफ्ताली वंश के विभिन्न कुलों के लिए छठी चिट्ठी निकली। उनकी सीमा हेलेफ से सानन्नीम के बलूत वृक्ष से आदामी नेकेब और यबनेल होकर और लक्कूम तक जाकर यर्दन पर समाप्त हो जाती थी। फिर वो पश्चिम की ओर मुड़कर अजनोत ताबोर से होती हुई वहां से हुक्कोम पहुंचती थी। वो दक्षिण में जबुलोन और पश्चिम में आशेर और पूर्व में यर्दन के किनारे पर यूदा को स्पर्श करती थी।
किलाबंद नगर ये थे: Ziddim, Zer, Hammath, Rakkath, Kinnereth, Adamah, Ramah, Hazor, Kedesh, Edrei, Enhazor, Yiron, Migdalel, Horem, Bethanath और बेतशेमेश। ये उन्नीस नगर थे और इनके आसपास के गाँव। यही नफ्ताली वंश के विभिन्न कुलों का दाय भाग था। यही नगर और इनके आसपास के गाँव। दान वंश का दाय भाग। दान वंश के विभिन्न कुलों के लिए सातवीं चिट्ठी निकली। उसके दाय भाग की भूमि में ये सम्मिलित थे: Zorah, Eshtaol, Ir Shemesh, Shaalabbin, Aijalon, Ithlah, Elon, Timnah, Ekron, Eltekeh, Gibbethon, Baalath, Jehud, Bene Berak, Gath Rimmon, Meyarkon, Rakkon और याफो के सामने की भूमि। जब दानवंशियों का भाग उनके हाथ से निकल गया, तब उन्होंने लेशेम पर चढ़ाई की, उसे अधिकार में कर लिया, उसका विनाश किया और उसे बसाया। उन्होंने अपने वंश के आदिपुरुष दान के नाम पर लेशेम का नाम दान रखा। यही दान वंश के विभिन्न कुलों का दाय भाग था। यही नगर और इनके आसपास के गाँव। देश के विभिन्न भागों को दाय भाग के रूप में बांट लेने के बाद इज़राइलियों ने नून के पुत्र Joshua को भी अपने बीच दाय भाग दिया। उन्होंने प्रभु की आज्ञा के अनुसार उसे वो नगर दिया जिसे वो चाहता था, अर्थात एफ्राईम के पहाड़ी प्रांत का तिम्नत सेरह। उसने उस नगर का पुनर्निर्माण करवाया और वहाँ बस गया। ये वे दाय भाग हैं जिन्हें याजक एलाजार, नून के पुत्र Joshua और इज़राइली वंशों के कुलों के मुखिया लोगों ने शिलो में दर्शन कक्ष के द्वार पर प्रभु के सामने चिट्ठियाँ डालकर बांटा। इस प्रकार देश का विभाजन समाप्त हुआ।
अध्याय 20 शरण नगर। प्रभु ने Joshua से यह कहा, इज़राइली लोगों से कहो कि वे अपने लिए उन शरण नगरों का निर्धारण करें जिनके विषय में मैंने मूसा द्वारा तुम लोगों से कहा था। वहां उस व्यक्ति को रक्त के प्रतिशोधी से शरण मिलेगी जिसने अनजाने संयोग से किसी की हत्या की है। वो उन नगरों में से किसी में भी भागकर नगर के द्वार के पास उस नगर के नेताओं के सामने अपना मामला प्रस्तुत करेगा। वे उसे नगर के भीतर ले जाकर वहां शरण दें, तब वो उनके साथ रहेगा। यदि रक्त का प्रतिशोधी उसका पीछा करे तो वे उस व्यक्ति को उसके हवाले नहीं करें जिस पर हत्या का अभियोग लगाया गया है, क्योंकि उसने बैर से नहीं बल्कि संयोग से अपने पड़ोसी का वध किया। वो उस नगर में तब तक रह सकता है जब तक समुदाय के न्यायालय में उस पर मुकदमा न चलाया गया हो और तत्कालीन प्रधान याजक की मृत्यु न हुई हो। उसके बाद वो अपने नगर और अपने घर लौट सकेगा जहां से वो भाग कर आया था। इसलिए उन्होंने नफ्ताली के गलीलिया के पहाड़ी प्रदेश में केदेश को, एफ्राइम के पहाड़ी प्रदेश में सिखेम को और यूदा के पहाड़ी प्रदेश में किर्यत अरबा अर्थात हेब्रोन को निश्चित किया। यर्दन के उस पार यरीहो के पूर्व रूबेन वंश के पठार पर उजाड़ खंड के बेसेर को, गाद वंश में गिलाद के रामोत को और मनस्से वंश के बाशान में गोलान को निश्चित किया। ये वे निर्धारित नगर थे जहां हरेक इजरायली या उनके बीच रहने वाला परदेशी जिसने संयोग से किसी का वध किया था शरण ले सकता था और समुदाय के न्यायालय में उपस्थित होने तक रक्त के प्रतिशोधी द्वारा नहीं मारा जा सकता था। अध्याय 21 लेवियों के नगर। तब लेवियों के घरानों के मुखिया याजक एलाजार, नून के पुत्र Joshua और इजरायली वंशों के नेताओं के पास आकर कनान देश के शिलो में उनसे कहने लगे, प्रभु ने मूसा द्वारा यह आदेश दिया था कि हमारे रहने के लिए हमें नगर और हमारे पशुओं के लिए चरागाह दिए जाएं। इस पर प्रभु के आदेश के अनुसार इजरायलियों ने अपने दाएं भाग में से लेवियों को निम्नलिखित नगर और चरागाह दिए। कहात के कुलों के लिए पहली चिट्ठी निकली। यूदा, सिमोन और बेन्यामीन के वंशों से याजक हारून के वंशज लेवियों को तेरह नगर मिले। कहात के अन्य वंशजों को एफ्राइम, दान और आधे मनस्से के वंशों के कुलों से दस नगर मिले। गेर्शोन के वंशजों को इस्साकार, आशेर, नफ्ताली और आधे मनस्से के वंशों के कुलों से बाशान में तेरह नगर मिले। मरारी के वंशजों के विभिन्न कुलों को रुबेन, गाद और जुबलों के वंशों से बारह नगर मिले। जैसी प्रभु ने मूसा द्वारा आज्ञा दी थी, इज़राइलियों ने चिट्ठी डालकर लेवियों को चरागाहों के साथ ये नगर दे दिए। कहातियों के नगर, उन्होंने यूदा और सिमोन वंश के ये नगर दे दिए। ये हारून के वंशजों को लेवी वंशी कहाती कुलों को मिले, क्योंकि पहली चिट्ठी उनके नाम निकली थी। उन्होंने उनको आसपास के चरागाहों के साथ यूदा के पहाड़ी प्रदेश का किर्यत अरबा अर्थात हेब्रोन दिया। अरबा अनाक का पिता था, परंतु उन्होंने उस नगर के खेत और उसके आसपास के गांव यफुने के पुत्र कालेब के अधिकार में दिए। याजक हारून के वंशजों को उन्होंने ये नगर और इनके आसपास के चरागाह दिए। हेब्रोन हत्या करने वालों का शरण नगर, लिब्ना, यत्तीर, एश्तमोआ, होलोन, दबीर, एन, युट्टा और बेत शेमेश, अर्थात यूदा और सिमोन वंश के भाग से नौ नगर। बेन्यामीन वंश से उन्होंने ये चार नगर और इनके आसपास के चरागाह दिए। गिबोन, गेबा, अनातोत और अल्मोन। याजक हारून के वंशजों के नगरों की कुल संख्या तेरह थी, उनके साथ उनके आसपास के चरागाह। लेवी वंशी के शेष कहाती कुलों को एफ्राइम वंश से नगर मिले। एफ्राइम के पहाड़ी क्षेत्र में उन्हें ये चार नगर और इनके आसपास के चरागाह मिले। सिखेम, हत्या करने वालों का शरण नगर, गेसेर, किबसईम और बेथोरोन। फिर दान वंश से उन्हें ये चार नगर और इनके आसपास के चरागाह मिले। एलतके, गिब्बतोन, अय्यालोन और गतरिम्मोन। आधे मनस्से के वंश से उन्हें ये दो नगर और इनके आसपास के चरागाह मिले, तानाक और गतरिम्मोन। शेष कहाती कुलों को ये दस नगर और इनके आसपास के चरागाह मिले।
गेरशोनियों के नगर। लेवीवंशी गेरशोनियों को ये नगर मिले। आधे मनस्से वंश से दो नगर और उनके आसपास के चरागाह, अर्थात बाशान का गोलान, हत्या करने वालों का शरण नगर और बेश्तरा। इस्साकार वंश से ये चार नगर और इनके आसपास के चरागाह, किशियोन, दाबरत, यरमुत और एन गन्नीम। आशेर वंश से ये चार नगर और इनके आसपास के चरागाह, मिशाल, अब्दोन, हेलकत और रहोब। नफ्ताली वंश से ये तीन नगर और इनके आसपास ये चरागाह। गलीलिया का केदेश, हत्या करने वालों का शरण नगर। हम्मोत दोर और करतान। गेर्शोनी कुलों को कुल मिलाकर तेरह नगर और उनके आसपास के चरागाह मिले। मरारियों के नगर। शेष लेवी वंशी मरारी कुलों को ये नगर मिले। जबुलोन वंश से ये चार नगर और इनके आसपास के चरागाह। योकनाम, करता, दिमना और नहलाल। रूबेन वंश से ये चार नगर और इनके आसपास के चरागाह। बेसेर, यहस, केदेमोत और मेफात। गाद वंश से ये चार नगर और इनके आसपास के चरागाह। गिलाद का रामोत, हत्या करने वालों का शरण नगर। महनईम, हेशबोन और यजेर। इस प्रकार लेवीवंशी मरारी कुलों को कुल मिलाकर बारह नगर मिले। इज़राइलियों की विरासत में लेवियों के नगरों की कुल संख्या उनके चरागाहों सहित अड़तालीस थी। सब नगरों के आसपास चरागाह थे। इज़राइलियों के प्रति प्रभु की प्रतिज्ञाएँ पूर्ण। इस प्रकार प्रभु ने इज़राइलियों को वो सारा देश दे दिया जिसे देने का उसने उनके पूर्वजों को शपथपूर्वक वचन दिया था। वे उसे अधिकार में कर उसमें बस गए। प्रभु ने उनके समस्त देश में शांति स्थापित की, जैसा कि उसने उनके पूर्वजों को शपथपूर्वक वचन दिया था। उनके सब शत्रुओं में एक भी उनके सामने नहीं टिक सका। प्रभु ने उनके सब शत्रुओं को उनके हाथ दे दिया था। प्रभु ने इज़राइल के घराने को जो जो आशीर्वाद दिए थे, उनमें से एक भी व्यर्थ नहीं हुआ। सब के सब चरितार्थ हुए।